Good afternoon everyone. Last class में हमने असेसमेंट ऑफ कंपनी पढ़ना स्टार्ट किया था। एक बार मैं थोड़ा सा रिकेप करवा देता हूं कि हमने उसमें क्या बोला। हमने ये कहा कि सर असेसमेंट ऑफ कंपनी जब हम पढ़ेंगे तो उसमें हमें एक तो नॉर्मल इनकम के हिसाब से कैलकुलेशन करनी है, मतलब नॉर्मल प्रोविजन लगाते हुए एक नॉर्मल एसएससी की तरह इनकम का असेसमेंट करना है और उस पर टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करनी है। दूसरी तरफ उसी कंपनी का असेसमेंट हमें दोबारा करना है और उस पर हमें मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स निकालना है। जब ये दोनों टैक्स हमारे पास निकल जाएंगे एट that time फिर हम बताएंगे कि इनमें से पेमेंट कैसे करना है, उसकी बात हम करेंगे आगे। उसमें फिर नॉर्मल प्रोविजन में एक पॉइंट बताया था आपको, सेट ऑफ ऑफ लॉसेज, जिसके अंदर हमने ये बात की थी कि सर जो लॉस होते हैं वो पर्सन स्पेसिफिक होते हैं, मतलब मालिक के लॉस होते हैं, ठीक है। अगर मालिक ने अपना बिजनेस किसी को बेचा तो भी वो लॉस अपने किसी को बेच नहीं सकता, लॉस उसके ही रहेंगे, मतलब वही सेट ऑफ कर सकता है चाहे अपने दूसरे बिजनेस से करे, पर जिसने बिजनेस खरीदा है वो लॉस को सेट ऑफ नहीं कर पाएगा, ठीक है। पर इश्यू आया थी सर कंपनी में तो शेयर होल्डर मालिक होते हैं और शेयर होल्डर तो हर साल बदलते हैं, ठीक है, चाहे कुछ परसेंटेज ही क्यों ना बदले। तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा क्लियर किया गया <clears throat> कि कंपनी के केस के अंदर जो शेयर होल्डिंग है उसमें हम पूरों को मालिक ना मान के 51% और मोर को मालिक मानेंगे। अगर जिस साल लॉस हुआ उस साल और जिस साल हम सेट ऑफ करना चाहते हैं उस साल शेयर होल्डिंग अगर 51% सेम है, मतलब जो शेयर होल्डर लॉस होते टाइम पे 51% के शेयर होल्ड करते थे आज भी वो 51% अगर होल्ड करते हैं तो इन that case loss को सेट ऑफ किया जा सकता है, अदरवाइज सेट ऑफ नहीं किया जा सकता है। ओके, चलिए चलो, तो ये हमने पढ़ लिया था। इसके ऊपर एक क्वेश्चन भी मैंने आपको एग्जांपल बना के करवा दिया था। एक क्वेश्चन इसका बुक में भी है, ठीक है, अपने Notes में भी होगा, एक बार देखिए, अगर है तो मैं करवा देता हूँ, ठीक है, है ना। Notes में हमने क्या है वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू के हिसाब से डिजाइन किया हुआ है। तो फर्स्ट जो है आपको वॉल्यूम वन दिया गया है और उसी में पीछे वॉल्यूम टू भी अटैच है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन मैं आपको बुक से भी करवा देता हूं ताकि आपको ये भी हो जाएगा कि हमारा बुक का भी कंटेंट कवर हो रहा है, ठीक है। आइए जी, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है हमारे सामने, ध्यान से देखिएगा। हमें कह रहे हैं sir following are the details of X private limited. अभी इसमें डेट्स चेंज नहीं है, ठीक है, अभी जो Notes है इसमें डेट चेंज नहीं है। आपको जो डेट मिलेगी वो असेसमेंट ईयर 23-24 का करना होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में आपको जो सीट मिलेगी जो अपन ओपन करेंगे यहाँ पे वो 23-24 असेसमेंट के लिए होगी, ठीक है। ओके, तो following are the detail of X private limited company. Uh, determine the brought forward loss available for set off during the previous year 21-22, uh, relevant to the assessment year 22-23. Previous year 2021 में क्या है सर, ध्यान से देखिए, 12 लाख रुपए का लॉस हुआ कंपनी को, ओके नो प्रॉब्लम, और अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन हुआ 2 लाख रुपए का। इस साल के आखिरी में जो शेयर होल्डिंग पैटर्न था वो कुछ ऐसा था, ए 30% होल्ड कर रहा था, बी 25%, सी 20% और डी 25%, इस तरीके से शेयर होल्ड किए जा रहे थे, राइट, ओके, कोई बात नहीं, यहां तक तो कुछ दिक्कत ही नहीं है। अब बोला गया कि सर नेक्स्ट ईयर क्या हुआ, 21-22 में कंपनी ने 25 लाख का प्रॉफिट कमाया, ठीक है, और शेयर होल्डिंग जो है वो बदल गई, ठीक है, शेयर होल्डिंग जो है वो बदल गई। तो सर कैसे बदली शेयर होल्डिंग, देखिए ई शेयर होल्डर बन गए 30% के, एफ बन गए 25% के, सी 20% सेम है अभी भी, और डी 25% अभी भी सेम है, ठीक है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना बहुत जरूरी है, अगर आप क्वेश्चन ध्यान से पढ़ते नहीं हैं तो 90% चांस है कि क्वेश्चन गलत ही होगा। क्यों? क्योंकि आप वही तो करेंगे जो आपने पढ़ा है। अगर पढ़ाई गलत है तो आंसर तो गलत होना ही है, उसमें ना आप कुछ कर पाएंगे ना एग्जामिनर कर पाएगा। तो ध्यान से देखिए और समझिए क्या बोल रहे हैं कि सर हमने देखा कि शेयर होल्डिंग जो है वो 51% सेम नहीं है फिलहाल। अब आप क्या करेंगे, आप नीचे वाली लाइन भी पढ़ लेंगे, है ना। जब आप नीचे वाली लाइन पढ़ लेंगे तो आपके माइंड में कंफ्यूजन क्रिएट होने लग जाएगा। पर नीचे जो क्वेश्चन है वो तो एडिशनल क्वेश्चन है, वो तो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है, how shall your answer differ, तो वो तो बाद की बात है ना, पहले आने तो दो आंसर, फिर डिफर करेगा। तो इसलिए अभी इतना ही पढ़ के क्वेश्चन करना होता है आपको, ठीक है। तो इसके हिसाब से सर इस साल हमने 25 लाख रुपए कमाए before adjusting brought forward loss और अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन के एडजस्ट करने से पहले, ठीक है, नो प्रॉब्लम एट ऑल। अब सर क्योंकि 51% शेयर होल्डिंग सेम नहीं है, है क्या? नहीं, only 45% share holding is same, तो हम ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस को एडजस्ट नहीं कर सकते। तो ये 12 लाख के जो लॉस हैं ये हम एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। हालांकि ये जो 2 लाख का अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है इसे जरूर हम सेट ऑफ कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे 25 लाख रुपए का प्रॉफिट, ठीक है। वैसे तो मैं सारे क्वेश्चन अलग से लिख के करवाना ही पसंद करता हूँ, पर इसमें कुछ ऐसा है ही नहीं कि अलग से लिखा जाए, तो that's why यहीं लिख रहा हूं मैं, ठीक है। अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन 2 लाख का लेस कर देंगे तो 23 लाख का क्या आ जाएगा आपके पास, प्रॉफिट आ जाएगा करंट ईयर। दैट्स इट। बोलो कोई डाउट इसमें नहीं है? ठीक है, अब चलते हैं कि ये क्या बोल रहे हैं sir. How shall your answer will, uh, view will differ if mister B gifted shares to mister F. कि सर मिस्टर बी के जो 25% शेयर मिस्टर एफ के पास गए हैं, अगर वो गए होते एज ए गिफ्ट और वो भी रिश्तेदारी में, तो क्या होता? तो कल मैंने आपको कुछ एक्सेप्शन लिखाए थे कि जब हम किसी को गिफ्ट देते हैं या हम, आ, किसी को क्या करते हैं <clears throat> फ्री में दे देते हैं किसी तरीके से, विल में, इनहेरिटेंस में, ऐसी चीज जिसमें मालिक चेंज हुआ पर किसी एक्ट ऑफ लॉ की वजह से या किसी, आ, म्यूचुअल ट्रांजैक्शन की वजह से सेल वगैरह नहीं हुआ है, तो उसे हम क्या करते हैं, ट्रांसफर मानते ही नहीं है। तो अगर इन्होंने ये शेयर गिफ्ट दिए होते तो हम मानते कि ये शेयर होल्डिंग भी अभी सेम ही है, और ये सेम होने का मतलब क्या हो गया, 70% शेयर होल्डिंग सेम होती, तो 70% सेम है तो भैया आप लॉस एडजस्ट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट में आप क्या बोलेंगे कि अगर ऐसा होता तो आप बोलते प्रॉफिट 25 लाख रुपए, अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन 2 लाख रुपए और ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेज 12 लाख रुपए। ये आप तीनों चीजें एडजस्ट कर सकते थे। ठीक है, तो आपका प्रॉफिट कितना बचता, 11 लाख। बताइए जी, समझ में आ गया पॉइंट? ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 2। I hope आपको इसमें कोई डाउट नहीं होगा, कोई है तो बता दीजिए, बोलिए, इसमें कोई डाउट है तो बोलिए। ठीक है, ऐसा नहीं है कि हम सेट ऑफ का टॉपिक ऐसे ही पढ़ रहे हैं भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है सेट ऑफ का टॉपिक भी। क्वेश्चन दे रखे हैं आपकी फाइनल की बुक में, सोचो इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होगा। पेपर बनाने वाला उठाएगा और चिपका देगा एज it is, फिर कर सकता है ना, उसको कहेंगे कि मॉड्यूल ले लो पेपर बना दो, तो उठा के चिपका देगा, ऐसा कैसा। ओके, एक क्वेश्चन और है इसका, वो मुझे लिख के करवाना है, दैट्स वाई मैं इसको ऐसे ले रहा हूँ। आइए जी, क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है। मैं फिर कह दूं, इसमें जो डेट्स दे रखी है वो पुरानी है, लास्ट अटेम्प्ट के अकॉर्डिंग है। आपकी जो डेट्स रहेगी, हम जो पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं हम प्रीवियस ईयर 2022-23 पढ़ रहे हैं एंड असेसमेंट ईयर 2023-24 पढ़ रहे हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। ओके, ठीक है, क्या लिखा है सुनिए। A private limited company has share capital in the form of equity share capital. The shares were held till 31st March 2020 by 4 member. तो लिख लेते हैं अपन 31st मार्च 2020, चार लोगों के पास शेयर है सर, ए बी सी डी, और साथ में लिख दिया इक्वली, तो नो डाउट।
25 5% है ना, ओके। आगे लिखा है sir company made the following losses और प्रॉफिट उन पास्ट 3 इयर्स। पिछले 3 साल में कंपनी को कुछ लॉस हुए, क्या क्या हुए? तो सर 18-19 में loss which is assessment year, ठीक है, उसमें आ, ये टेबल दे रखी है आपको, तो इसमें लॉस भी हुआ है और डेप भी है, इस तरीके से आपको टेबल दे रखी है, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस और बीस इक्कीस की डिटेल आपको दे रखी है। Okay, no problem at all. आगे आइए, the above figures have been accepted by the department. जब इन्होंने ये खर्चा क्लेम किया, ये लॉस बताएँ, तो डिपार्टमेंट ने भी कहा ठीक है, कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया, बोला हाँ ठीक है, इतने लॉस आपके हैं, आप सेटअप कर सकते हैं। ओके, आगे लिखा है during the previous year ended 31 March 2021 A sold his share. A ने अपने शेयर्स बेच दिए। डेट का जरूर ध्यान रखिएगा, कब की बात है ये, ये 31 मार्च 2021 की बात है। 21 में ए ने अपने शेयर होल्डिंग वाई को बेच दी, ठीक है। अब अगर आप इसको ओरली करने की कोशिश करेंगे तो बहुत टिपिकल रहेगा, तो मैं कहता हूं एक बार थोड़ा सा ना होता ना आदमी भोला बनने में, गंवार बनने में कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इनको लगता है अरे ऐसे क्या सर, ऐसे थोड़ी करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कैसे सुनिए, ए ने शेयर बेचे तो मैं ए की जगह वाई का नाम लिख दूं। जो 4 शेयर होल्डर थे मेरे ए बी सी डी, उसमें से ए ने शेयर बेच दिए किसको, वाई को, तो मैं ए की जगह वाई का नाम लिख दूं ना, बी वैसा का वैसा रहने दूं, सी वैसा रहने दूं और डी वैसा रहने दूं, तो कोई दिक्कत है नहीं है। शेयर होल्डिंग वापस लिख लूं, मुझे मेहनत होगी पर कोई दिक्कत नहीं है ना, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा मेरा। तो ये मेरी शेयर होल्डिंग है 31 मार्च 2021 को, राइट, ओके। आगे लिखा है सर 31 मार्च 2022 को क्या हुआ, बी ने अपने शेयर बेच दिए, तो दोबारा लिख लीजिए एक बार, क्या दिक्कत आ रही है। अब यहाँ पे सर ए तो ऑलरेडी बेच चुका था, ए की जगह तो ऑलरेडी वाई आ चुका है, ठीक है। अब बी की जगह कौन आ गया, जेड आ गया, ठीक है, और सी अपनी जगह है ही और डी अपनी जगह है ही। तो इस बार शेयर होल्डिंग कुछ इस तरीके से हो गए। तो ये 3 साल की शेयर होल्डिंग दे रखी है आपको, ये आपको ध्यान रखनी है। क्लियर है पॉइंट, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन स्टार्ट होता है, पर यहाँ पे भी बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी थी, क्योंकि इसी से तो डिसाइड करेंगे कि 20 तक जो लॉस हुए, क्योंकि वहां तक शेयर होल्डिंग कॉमन थी, 18 19, 19 20 और 20 21 असेसमेंट, ये सारे असेसमेंट ईयर है। तो 31 मार्च 2020 तक शेयर होल्डिंग सेम थी, इसके मतलब ये सारे लॉस आपस में एडजस्टेबल है। 21 को शेयर होल्डिंग बदली, फिर 22 को फिर बदली, तो हमें पूरे चीजों को ध्यान रखना है। आगे क्या लिखा है वो सुनिए। 31 मार्च 2021 को सर 18 लाख का प्रॉफिट हुआ और करंट ईयर का डेप्रिसिएशन चार्ज करने से पहले की बात है, ठीक है। और 31 मार्च 2022 को 45 लाख का प्रॉफिट हुआ और वो भी डेप्रिसिएशन चार्ज करने से पहले की बात है। मैं एक बार ये भी लिखना चाहूंगा, देखिए हम पढ़ रहे हैं प्रीवियस ईयर 2020-21, जो हमसे पूछा गया है और प्रीवियस ईयर 2021-22। ओके, 20-21 में हमें बोला कि प्रॉफिट हमारा है बिफोर डेप्रिसिएशन, बताइए कितना है, 18 लाख रुपए है। ओके, जबकि 21-22 में हमारा प्रॉफिट है बिफोर डेप्रिसिएशन कितना है, 45 लाख, 45 लाख, राइट। ओके, नाउ <clears throat> अब मुझे आप बताइए कि सबसे पहले हम इस प्रॉफिट में से क्या एडजस्ट करेंगे। तो तीन चीजें हैं हमारे पास, करंट ईयर का डेप्रिसिएशन, पास्ट ईयर के लॉस और अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन। ठीक है, अब सेट ऑफ वाले चैप्टर में हम ये पढ़ के आते हैं कि सर सबसे पहले हम क्या एडजस्ट करते हैं, करंट ईयर का डेप्रिसिएशन। अरे भाई पहले करंट ईयर की चीजें करो, एक्सेस बचेगा तो पुराने मैटर देखेंगे ना, वरना तो फिर वो होता ही रहेगा, इस साल का फिर इकट्ठा हो जाएगा, फिर पुराना ले आओगे, फिर इकट्ठा हो जाएगा। तो ऐसा नहीं करना होता है, पहले सब चीजें करंट ईयर की ही होती है। करंट ईयर के सारे एडजस्टमेंट करने के बाद अगर कुछ बचता है तो हम ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस को प्रेफरेंस देते हैं। क्यों? क्योंकि लॉस का एक पर्टिकुलर टाइम होता है कि वो 8 साल ही कैरी फॉरवर्ड होंगे। अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को हम सबसे आखिरी में लेते हैं क्योंकि वो इन्फिनिटी तक कैरी फॉरवर्ड होता है, इसलिए उसकी प्रायोरिटी सबसे लास्ट है। ओके, ठीक है, तो हम सबसे पहले करंट ईयर का डेप्रिसिएशन चार्ज कर रहे हैं 2020-21 में। <clears throat> अब आप इन दोनों ईयर्स को पैरेलल करने की कोशिश ना करें क्योंकि एक ही कंपनी के 2 साल हैं, तो पहले एक साल कंप्लीट करेंगे फिर दूसरे साल पे आएँगे। पैरेलल करने की कोशिश करेंगे तो गड़बड़ कर देंगे। तो सबसे पहले 20-21 की बात कर रहा हूँ। 20-21 में कंपनी ने 18 लाख का प्रॉफिट कमाया, उसमें से करंट ईयर का डेप्रिसिएशन घटा दीजिए 9 लाख रुपए, तो प्रॉफिट आफ्टर डेप्रिसिएशन कितना बचा कंपनी के पास, 9 लाख रुपए। ओके, ठीक है, अब मैं इसको एक बार फुल स्क्रीन कर रहा हूं। ओके, देखिए 9 लाख रुपए बचा। अब पहले तो ये देखते हैं कि क्या कंपनी 2020-21 में लॉस को एडजस्टेबल करने के लिए, अ, कंडीशन फुलफिल करती है क्या। यस सर, जिस दिन लॉस हुआ उस दिन शेयर होल्डर थे ए बी सी डी, ठीक है, और जिस दिन आप सेट ऑफ करने की बात कर रहे हैं उस दिन बी सी और डी कॉमन शेयर होल्डर है, इसका मतलब 75% शेयर होल्डिंग अभी भी सेम है, राइट। तो इसका मतलब सर 31 मार्च 2021 को हम सेट ऑफ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? ठीक है, तो ले आइए ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस। बताइए जी, ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस है आपके पास? कितने हैं? नहीं है, नहीं है ना, पक्का नहीं सर, ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस तो है ही नहीं, कुछ भी नहीं है पूरे 3 साल में।
पिछले तीन साल में कोई भी ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस नहीं है क्या? नहीं है तो नहीं है, कोई बात नहीं, ठीक है। अब क्या एडजस्ट करेंगे सर? अनअब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन, वो तो है कितना, सबसे पुराना फिफ्टीन लाख, पर हमारे पास कितना प्रॉफिट है, नाइन लाख ही है ना, तो हम नाइन लाख तक सेट ऑफ कर देंगे, ठीक है।
फिफ्टीन लाख।
हमारा इस साल का प्रॉफिट कितना हो गया, नील, बात खत्म। बताइए कोई दिक्कत? बोलिए भाई, एनी डाउट्स? कोई डाउट नहीं है? मैं यहाँ पे फिर दिखा दूं आपको, देखिएगा पिछले तीन साल में सर हमें लॉस है ना, लॉस कैसे नहीं है, नौ लाख रुपए का लॉस है तो सही, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में है ना, आप कह रहे हैं नहीं है,
ट्वेंटी ट्वेंटी वन में है।
हाँ असेसमेंट ये लिखा है वो, ओके। बाकी ऑनलाइन वाले देख रहे हैं, लॉस है ना हमारे पास, यस, अरे लॉस है भाई, गलत हो जाएगा ऐसे, वेट, ओके। अभी कहा ना ढंग से क्वेश्चन ढंग से देखो वरना तो पूरा ही गड़बड़ हो जाएगा। ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस दे रखा है ना नौ लाख रुपए का, हाँ तो पहले एडजस्ट किसको करेंगे, ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस को ही करेंगे ना, यस। तो क्वेश्चन बड़ा ढंग से पढ़ो वरना गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। अब सर हमारे पास तो और कुछ बचा ही नहीं, क्या करें, तो कोई बात नहीं, अभी भी हमारा प्रॉफिट क्या है, नील है। पहले साल का काम तमाम खत्म। बताइए कोई दिक्कत? ठीक है। अब आइए दूसरे साल के ऊपर। दूसरे साल में हमारा प्रॉफिट कितना था, फोर्टी फाइव लैक्स बिफोर डेप्रिसिएशन। सबसे पहले हम करंट ईयर का डेप्रिसिएशन लेस करेंगे, राइट। कितना है करंट ईयर का डेप्रिसिएशन बोलिए, करंट ईयर का डेप्रिसिएशन कितना है, साढ़े सात लाख, तो सात लाख पचास हजार रुपए लेस कर दीजिए, तो प्रॉफिट आफ्टर डेप्रिसिएशन कितना बचता है, सैंतीस लाख पचास हजार रुपए, thirty seven lakh fifty thousand बच रहा है।
साढ़े सात।
हाँ हाँ कर लो, आराम से कर लो। Forty five lakh minus seven fifty, thirty seven point five, right, okay. अब इसमें से हम लेस करेंगे ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस। पहले बताइए कर सकते हैं क्या? <clears throat> करेंगे तो बाद में, है या नहीं वो भी बाद में, आप कहेंगे सर है ही नहीं, अरे वो बात की बात है, पहले एलिजिबिलिटी चेक करनी चाहिए। बताइए क्या हम इस साल ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस को सेट ऑफ करने के लिए एलिजिबल हैं? <clears throat> तो आंसर is no, क्योंकि हमारी फिफ्टी परसेंट शेयर होल्डिंग तो सेम है। किस साल से कंपेयर कर रहे हैं हम, थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी से या ट्वेंटी वन से? सोच समझ के बोलना।
जब एलिजिबिलिटी निकाल रहे हैं तो हम कंपैरिजन किससे कर रहे हैं, 2020 वाली शेयर होल्डिंग से या फिर 2021 की शेयर होल्डिंग से? तो आंसर इज यस, हम कंपेयर किससे कर रहे हैं, 20 वाली शेयर होल्डिंग से, क्योंकि क्या बोला था, जिस साल लॉस हुआ वो और जिस साल एडजस्ट कर रहे हैं वो। 21 का तो इसमें कोई मतलब ही नहीं है। तो लॉस हुआ उस दिन ए बी सी डी 4 थे, आज जब हम सेट ऑफ करने की बात कर रहे हैं उस दिन सी और डी 2 ही है, इसका मतलब 50% शेयर होल्डिंग ही सेम है, ठीक है। वरना आप परसेंटेज का परसेंटेज ऐसा करना वो उलझ जाओगे, तो एकदम सिंपल रखिए ना। तो इन दोनों ईयर्स को कंपेयर करना है 20 और 22 को, ठीक है। हमने कहा सर एलिजिबल ही नहीं है ये तो, तो एलिजिबल ही नहीं है तो हटा ही दीजिए, चाहे क्वेश्चन में फिगर है और चाहे क्वेश्चन में फिगर नहीं है। कोइंसिडेंटली इस क्वेश्चन में फिगर नहीं है, ठीक है, क्योंकि 9 लाख का लॉस था वो तो हम ऑलरेडी एडजस्ट कर चुके हैं, तो कोइंसिडेंटली हुआ ना। पर मान लो अगर होता लॉस 9 लाख का ना होके ज्यादा होता और अभी भी हमारे पास लॉस पड़ा होता, हम तो भी एडजस्ट नहीं करते क्योंकि एलिजिबल ही नहीं है हम। तो फिर कहता हूँ क्वेश्चन रट्टा मत मार लेना, वरना आप क्या रट जाओगे, हाँ पहले साल होता है दूसरे साल नहीं होता, पहले साल होता है दूसरे साल नहीं होता। एग्जामिनर क्या करेगा, उस 9 लाख की फिगर को 19 लाख कर देगा, आपका क्वेश्चन खत्म। तो ऐसे रट्टा नहीं मारना है, ये देखना है कि एलिजिबिलिटी और वो किस बेसिस पे, शेयर होल्डिंग के बेसिस पे देखना है, ठीक है। तो हमने देखा कि सर 21-22 में हम लॉस एडजस्ट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि सर शेयर होल्डिंग 50% पे आ गई, जो कि 51% मिनिमम रिक्वायर्ड थी, ठीक है, दैट्स वाई हम नहीं कर सकते, चाहे लॉस, अ, है या नहीं है। अब आइए sir unabsorbed depreciation. Sir unabsorbed depreciation पे तो ऐसी कोई शर्त नहीं है ना, शर्त तो किस पे है, लॉस पे है। अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन तो एक तरीके का क्या होता है, एक्सपेंसेस होता है, तो उस पे तो ये कंडीशन है नहीं, तो अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन आप लेस कर सकते हैं। कितना अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है आपके पास बताइए, कितना अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन पड़ा है? 3 साल का पड़ा होगा, देखो भाई क्वेश्चन में 3 साल का पड़ा होगा ना, घबराओ मत, गलत होगा होने दो, अरे गलत ही तो होगा, क्या फर्क पड़ता है। ये देखिए अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन 15 लाख, 12 लाख, 9 लाख पड़ी है ना 3 फिगर, ठीक है। और अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को हम आराम से एडजस्ट कर सकते हैं, उसके लिए शेयर होल्डिंग से कोई मतलब ही नहीं है। तो ये कितना कितना है एक बार याद कर लेना, 15 12 9, तो उसको एडजस्ट कर दीजिए बस, कहाँ दिक्कत है। लीजिए सर 15 लाख, फिर 12 लाख और फिर 9 लाख, देखना पूरा हो रहा है क्या,
No sir.
हो रहा है ना पूरा, ठीक है। तो कितना बच रहा है एडजस्ट करने के बाद, कितना बच रहा है, 1.5, 1,50,000 बच रहा है profit after adjustment of unabsorbed depreciation.
Point five.
बताइए जी, <clears throat> इस पे टैक्स दे दीजिए, किस्सा खत्म।
बताओ समझ में आई बात? अब आप क्या बड़ा सा क्वेश्चन देखते हैं तो आप वैसे ही घबरा जाते हैं कि पता नहीं इसमें क्या क्या बोल दे दिया, इतने सारे ईयर्स they दिए, ब्रॉट फॉरवर्ड डेप्रिसिएशन दे दिया। तो घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्वेश्चन बहुत ईजी है, पर ध्यान देने की जरूरत है। बोलो क्लियर है पॉइंट? मैं फिर रिपीट करूं, दो बात लिख लो, आप चाहो तो अपनी लोकल लैंग्वेज में लिख लो, कैसे भी लिख लो। एक कि जब हम लोन को, लॉस को सेट, सेट ऑफ करने की बात करेंगे तो जिस साल लॉस हुआ और जिस साल सेट ऑफ करना चाहते हैं उन दोनों ईयर्स को कंपेयर करेंगे। अगर शेयर होल्डिंग 51% सेम है तो सेट ऑफ होगा, वरना सेट ऑफ नहीं होगा। पहली बात तो ये, ये नोट कर लो। दूसरी बात, शेयर होल्डिंग का प्रभाव जो है, इफेक्ट जो है, वो अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन पे कहीं नहीं पड़ेगा। अनअब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन हर हालत में एडजस्ट हो सकता है, उसके लिए कोई कंडीशन नहीं है। ये दो बातें ध्यान रखेंगे तो ये क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं हो सकता आपका। ओके, चलिए भाई, बस यहीं तक था इसमें कॉन्सेप्ट। अब चलते हैं नए कॉन्सेप्ट के ऊपर। बताइए जी, यहाँ तक कोई डाउट किसी को नहीं है? <clears throat> ठीक है, तो ये सेट ऑफ वाला टॉपिक हमारा पूरा हो चुका है कंपनी के असेसमेंट में। नाउ आगे चलते हैं सर। अब आगे सर कंपनी की टोटल इनकम हमें कैलकुलेट करनी है और उस पर टैक्स कैलकुलेट करना है। तो पहला क्राइटेरिया क्या है? टोटल इनकम कैलकुलेट करना। <clears throat> टोटल इनकम जब हम कैलकुलेट करेंगे तो चार हेड की इनकम निकालेंगे। आप कहेंगे सर चार क्यों, हम तो पांच पढ़ के आए हैं, पांच पढ़ के आए ना तुम तो हेड्स। हाँ, पर हम चार ही निकालेंगे। क्यों? क्योंकि कंपनी की सैलरी थोड़ी होती है सर। यस, तो house property, BNP, capital gain और अदर सोर्सेज, है ना, वरना बच्चे मैसेज कर देते हैं सर पांच पड़े थे हेड तो, तो इसलिए पहले ही बोल दिया कि भाई सैलरी नहीं होती है ना कंपनी की, तो इसलिए चार हेड की इनकम टोटल कर लीजिए। क्लबिंग प्रोविजन भी कंपनी पे होते नहीं है जनरली, तो क्लबिंग प्रोविजन भी नहीं लगाने आपको। हाँ, इस पे कोई लॉस है तो उसको सेट ऑफ जरूर कर देना, ठीक है, जैसा हमने अभी पढ़ा। जब आप ये कर देंगे तो आप पहुंचेंगे किस पे? ग्रॉस टोटल इनकम पे पहुंचेंगे, ठीक है। ग्रॉस टोटल इनकम में से आप लेस कर देंगे डिडक्शंस। क्या कंपनी को भी डिडक्शन मिलती है सर? बिल्कुल मिलती है, एटीसी से लेके यू। हाँ, हालांकि कुछ लिमिटेड सेक्शंस मिलते हैं, जैसे एटीसी है नहीं मिलता, माना जो एल आई सी वाला आई सी है वो नहीं मिलता है, ठीक है, तो ऐसी चीजें नहीं मिलती है, बाकी सब बेनिफिट्स मिलते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, जैसे इनकम बेस्ड डिडक्शन हो गई, eighty I A, I B, I C, ऐसे बहुत सारी डिडक्शंस हैं। एटी जी तो मिलता ही मिलता है डोनेशन तो, तो ये सब डिडक्शंस यहाँ पे मिलती हैं। जब ये डिडक्शन हम कर देंगे लेस तो हमारे पास निकल के आ जाएगी टोटल इनकम, that's it. तो इस फेज के अंदर आपको बस यहीं तक आना है, इससे आगे नहीं जाना है फिलहाल, यहीं तक आना है, समझ गए। फेज बाय स्टडी करो, ताकि क्या होता है कि अगर 16 नंबर का क्वेश्चन आता है ना, तो 16 नंबर के क्वेश्चन के 3 या 4 पार्ट होते हैं। जैसे टोटल इनकम निकालो, उस पर टैक्स निकालो, बुक प्रॉफिट निकालो, उस पर मैट निकालो, ऐसे 4 हिस्से मिला के एक 16 नंबर का क्वेश्चन बनता है, ठीक है। फेज में स्टडी करने से क्या फायदा होगा कि सपोज आपको टैक्स रेट याद नहीं है, पर आप क्या करेंगे, टोटल इनकम निकाल देंगे, बुक प्रॉफिट निकाल देंगे, मैट निकाल देंगे, और टैक्स नहीं निकल रहा आपसे, तो 3 हिस्से तो सही हो गए ना आपके। तो आप मान के चलिए 10-12 नंबर का काम हो गया आपका, समझ गए। और आप सब चीजें एक साथ ही पढ़ते हैं तो आप फिर से स्टार्ट ही नहीं कर पाते, आप कहते हैं याद ही नहीं है क्या करूं, तो इसलिए ढंग से पढ़िए, ओके। चलिए अब आइए आगे। तो ये हमारा फर्स्ट फेज था जिसमें हमने टोटल इनकम कैलकुलेट करी। अब टोटल इनकम कैलकुलेट करने के बाद हमारा काम बनता है उस पर टैक्स चार्ज करना, ठीक है। अब टैक्स चार्ज करना है, अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान से समझिएगा। पहला है नॉर्मल रेट्स। नॉर्मल रेट्स क्या है सुनिएगा। अगर कोई कंपनी का आप टैक्स निकाल रहे हैं तो नॉर्मली लगाइए और नॉर्मल रेट के अंदर आप क्या लगा दीजिए, स्पेशल रेट लगा दीजिए। नॉर्मल रेट का मतलब नॉर्मल रेट स्कीम ले लो, ऐसा थोड़ा सा कि भाई जो भी रेगुलर स्कीम है वो ले लो। इसमें आप स्पेशल रेट लगाएंगे। स्पेशल रेट क्या होती है, जो आप पहले पढ़ के आए थे सर, एल टी सी जी 112 20% पढ़ा हुआ ना, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो 112 में आते हैं 20%, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो 112 ए में आते हैं 10%, और वो भी अबो 1 लाख के ऊपर। एस टी सी जी 111 ए में जो आता है उस पर 15%, ठीक है। कौन सा एस टी सी जी आता है मैं थोड़ा रिपीट कर दूं। अगर आपको शेयर्स को बेचने से शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ तो 111 ए में आएगा, 15% टैक्स लगेगा। अगर आपको शेयर्स को बेचने से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ तो 112 ए में आएगा और 10% लगेगा, लिस्टेड सिक्योरिटी, ठीक है। और अगर आप नॉर्मली कोई एल टी सी जी कमाते हैं किसी भी एसेट पे तो उस पर 20% टैक्स चार्ज होगा, ठीक है। इसके अलावा से कोई कैजुअल इनकम है तो उस पर 30% टैक्स चार्ज होगा। तो ये स्पेशल रेट्स हैं। स्पेशल रेट होने का मतलब है कि ये इनकम के हिसाब से लगेगी, आप कंपनी है, फॉरेन कंपनी है, उससे फर्क नहीं पड़ता है, ये इनकम के हिसाब से चलती है। समझ रहे हैं बात को? बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको ये नहीं पता होता कि इनकम टैक्स में रेट मेंशन कहाँ है। पता है आपको इनकम टैक्स की जो रेट दे रखी है वो कहाँ लिखी हुई है?
तो सुनिए, इनकम टैक्स की जो रेट लिखी हुई है वो दो जगह लिखी हुई है। एक लिखी हुई है इनकम टैक्स एक्ट 1961 में और एक लिखी हुई है फाइनेंस एक्ट जो भी आता है, ठीक है, अभी आपके एप्लीकेबल कौन सा है, 2022, ठीक है। तो इन दोनों एक्ट के अंदर क्या होते हैं, टैक्स रेट लिखी होती है। तो सर हम कौन सी अप्लाई करेंगे बताओ, हम कौन सी अप्लाई करेंगे इन दोनों में से? अरे दोनों ही करेंगे हम, दोनों ही है ना। तो समझो इसका लॉजिक। अब ये दिक्कत क्या होती है, यही होती है कि हर आदमी कहता है साहब मैंने तो बहुत अच्छा पढ़ा है, मैंने तो बहुत पढ़ा है, फिर मेरे नंबर कम क्यों आए या कुछ हुआ। रीजन क्या होता है कि हमने पढ़ी हैं चीज़ें, पर हमें उनके कई जगह पे रट लिया या फिर हमें बताया ही ऐसे गया था कि हमने बस याद कर लिया, हमें लॉजिक नहीं पता उसका। मैं आपको एक बहुत अच्छा लॉजिक बताता हूँ, ध्यान से सुनिए। देखिए इनकम टैक्स एक्ट में जो रेट है वो सेक्शंस में लिखी होगी, जाहिर सी बात है, क्योंकि इनकम टैक्स एक्ट में तो क्या है, सेक्शंस ही तो है। और ये जो रेट है ये इनकम स्पेसिफिक है। इनकम स्पेसिफिक होने का मतलब ये रेट इनकम से जुड़ी हुई है, इन्हें इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि कमाने वाला कौन है, समझ गए। तो जैसे सेक्शन 112, अब सेक्शन 112 सुनते ही आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, ये रेट कहाँ लिखी हुई है, ये इनकम टैक्स एक्ट में लिखी हुई है। और इसने बोला कि एलटीसीजी पे 20% लगेगा, ठीक है। अब इसे थोड़ी पता था कमाने वाला कौन है, इंडिविजुअल है, फर्म है, कंपनी है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि कोई भी कमाए भैया, एलटीसीजी कमाओगे तो 20% है, समझ गए। तो जो जो एक्ट में लिखी हुई रेटें हैं इन्हें हम स्पेशल रेट बोल देते हैं, क्योंकि ये इनकम के हिसाब से चलती है, पर्सन के हिसाब से नहीं चलती। आप चाहे इंडिविजुअल है तो भी ये लगेगी, आप कंपनी है तो भी ये लगेगी। तो बस भूल जाओ ना। अब आप क्या करते हैं, असेसमेंट ऑफ इंडिविजुअल पढ़ेंगे तब भी इनको याद करेंगे, फिर आप असेसमेंट ऑफ एचयूएफ पढ़ेंगे तब भी इनको याद करेंगे, फिर आप कंपनी पढ़ेंगे तब भी इनको याद करेंगे। फिर कभी आपके मन में एक डाउट आएगा कि सर कंपनी पे तो 30% लगता है, तो अगर मान लो उसने एलटीसीजी कमाया तो 20 लगेगा या 30 लगेगा, समझ गए, ये डाउट आएगा। पुराने ही मत दो ना, आपने पहले ही साइड में कर दिया कि भैया एलटीसीजी 20%, चाहे कोई कमाए कोई फर्क नहीं पड़ता। कैजुअल इनकम 30%, एसटीसीजी 111 है 15%, एलटीसीजी 112 है 10%। अब कोई हो ना कमाने वाला, कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, वो उतना ही लगेगा, समझ गए। तो जो एक्ट में रेट मेंशन है वो सारी इनकम के हिसाब से मेंशन है, जबकि फाइनेंस एक्ट में जो रेट मेंशन होती है ये पर्सन के हिसाब से होती है, पर्सन स्पेसिफिक, कि भाई इंडिविजुअल है तो स्लैब रेट लगेगी, फर्म है तो 30% फ्लैट रेट लगेगी, कंपनी है तो 30% लगेगी, ऐसे वो पर्सन के हिसाब से डिपेंड करता है, समझ गए। तो जो इनकम एक्ट में कवर हो गई उस पर तो सीधा लग गया, और जो बच गई वो फाइनेंस एक्ट वाली रेट से लगेगा। इस तरीके से दो जगह हमारी रेट मेंशन है। ओके, राइट। तो अभी जो हमने रेट पढ़ी स्पेशल रेट, ये कहाँ मेंशन है, अब सोचो और बताओ। ये इनकम टैक्स एक्ट में मेंशन है, तो इसलिए इन्हें फर्क नहीं पड़ता कि आप कंपनी हो, रेजिडेंट हो, नॉन रेजिडेंट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है इसको, ये उतना ही टैक्स चार्ज करेंगे आपसे। क्लियर है? ओके। इसके बाद सर अगर कंपनी इन स्पेशल इनकम के अलावा कोई इनकम कमाएगी तो क्या रेट है? तो सुनिए सर, तो क्या रेट है? तो कंपनी के ऊपर लगती है फ्लैट रेट। कंपनी के ऊपर क्या लगती है? फ्लैट रेट लगती है, और which is 30% for Indian company. ठीक है, इंडियन कंपनी के लिए कितनी है? 30% एंड 40% फॉर फॉरेन कंपनी। ठीक है, इंडियन कंपनी के लिए 30%, फॉरेन कंपनी के लिए 40%। ओके, ठीक है। नेक्स्ट सुनिए, <clears throat> नेक्स्ट कह रहे हैं कि सर टैक्स तो हमने लगा दिया, ठीक है, स्पेशल रेट भी लगती है एक 25% वाली, वो बाद में बताऊंगा, अभी नहीं, ठीक है। तो सर हमने स्पेशल टैक्स लगा दिया, हमने नॉर्मल टैक्स लगा दिया, हमारे पास टोटल टैक्स निकल के आ गया। क्या कंपनी पे रिबेट मिलती है कंपनी को? जैसे इंडिविजुअल को 87 ए में रिबेट मिलती है, तो क्या वैसे भी कंपनी को भी कोई रिबेट मिलती है? आंसर is no, company को कोई रिबेट नहीं मिलती है। लिखने की बात नहीं है, फिर भी लिख देता हूं ताकि कंफ्यूजन आपको रहे ही ना। तो नो रिबेट, कंपनी को किसी प्रकार की कोई रिबेट नहीं मिलती है। सर सरचार्ज लगता है क्या? यस, सरचार्ज तो लगता है, तो कितना है? तो सरचार्ज के अंदर सुनिए, अगर आपकी इनकम 1 करोड़ से तो ज्यादा है, अगर आपकी इनकम 1 करोड़ से तो ज्यादा है पर 10 करोड़ तक है, 10 करोड़ से ऊपर नहीं है, in that case Indian company पे जो सरचार्ज लगाया गया है वो लगाया है 7%, ठीक है, और जबकि फॉरेन कंपनी पे जो सरचार्ज लगाया है वो लगाया है 2%, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, 1 करोड़ से नीचे है कोई टैक्स नहीं है, 1 करोड़ तक भी कोई सरचार्ज नहीं है, 1 करोड़ से जस्ट ऊपर हुआ और 10 करोड़ तक है तो इंडियन कंपनी पे 7%, फॉरेन कंपनी पे 2%। अगर इनकम सर अबव 10 करोड़ है तो, तो 12% for Indian company and 5% for foreign company, ठीक है। तो इंडियन कंपनी के लिए 7 और 12 हो गई और फॉरेन कंपनी के लिए 2 और 5 हो गई। ओके, ठीक है। अब सर ये दोनों, अ, हो गया, रिबेट हो गई, सरचार्ज हो गया। अगर सरचार्ज है तो एक चीज ऐसी है जो हमेशा सरचार्ज के साथ जुड़ी हुई रहती है, वो क्या है? यस। तो सर क्या कंपनी को मार्जिनल रिलीफ मिलती है? बिल्कुल मिलती है, अगर एलिजिबल है तो। <clears throat> ठीक है, तो अगर एलिजिबल है तो मार्जिनल रिलीफ आपको जरूर मिल जाएगी। तरीका सेम है मार्जिनल रिलीफ निकालने का। एंड लास्ट एंड फाइनल क्या जोड़ेंगे हम, एच ई सी 4%, जो कि सब पे लगना ही लगना है। ठीक है, 4% H E C add on कर देंगे आप, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, जो कि 4% फाइनल फिगर का, ये सब करने के बाद जो फिगर आएगी उस पे लगेगा। ठीक है, आपको पता है टैक्स में और सेस में क्या फर्क है? मतलब गवर्नमेंट ने अलग-अलग क्यों लगाया, टैक्स अलग लगाया, सेस अलग लगाया, इससे अच्छा तो टैक्स की रेट ही चेंज कर देते हैं, 30% की जगह 31% कर देते हैं। तो टैक्स और सेस में क्या फर्क है? <clears throat> देखिए, टैक्स जो होता है उसका इस्तेमाल गवर्नमेंट किसी भी चीज में कर सकती है। ठीक है, मतलब सड़कें बनानी है, डेवलपमेंट करना है, कुछ भी तरीके से जो भी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से कर सकती है। पर जो सेस होता है, सेस का इस्तेमाल स्पेसिफिक चीज के लिए किया जाता है। <clears throat> तो आपसे जो सेस चार्ज किया जाता है ना, वो स्पेसिफिक रीजन के लिए कलेक्ट कर रहे हैं और वो उसी में काम आएगा। जैसे ये अभी आपसे लिया जा रहा है हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, तो इस 4% का जो भी कलेक्शन होगा उसको अलग से रखा जाएगा और उसका इस्तेमाल हेल्थ और एजुकेशन में ही किया जाएगा, वो कहीं और नहीं हो सकता। अभी जैसे आईडीटी के अंदर आप पे लगाया गया था स्वच्छ भारत सेस, ठीक है, जब पहले लगाता था, अभी तो नहीं है, अभी है क्या नहीं है, अभी नहीं है I think, पहले लगाया गया था। तो स्वच्छ भारत सेस मतलब कि उसका जो चार्ज आएगा वो स्वच्छ भारत के काम में लिया जाएगा, सफाई के काम में। <clears throat> तो ऐसे अलग-अलग पर्पज के लिए, स्पेसिफिक पर्पज के लिए जो चार्ज किया जाता है उसे कहते हैं सेस। <clears throat> ओके, बताइए जी, क्लियर है पॉइंट? <clears throat> मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ, तो इस तरीके से समझिए। ठीक है, तो टोटल इनकम कैलकुलेट करेंगे आप। टोटल इनकम कैलकुलेट करने के बाद नॉर्मल टैक्स रेट निकालेंगे, नॉर्मल टैक्स, हाँ, नॉर्मल रेट से आप टैक्स निकालेंगे, उसमें स्पेसिफिक इनकम वाली रेट लगा देंगे और फ्लैट रेट लगा देंगे। <clears throat> ठीक है, सरचार्ज के लिए एलिजिबल है सरचार्ज लगा देंगे, मार्जिन रिलीफ के लिए एलिजिबल है मार्जिन रिलीफ दे देंगे और फाइनली एच ई सी जोड़ देंगे। ठीक है, अब रिसेंटली गवर्नमेंट ने कंपनीज को कुछ ऑफर दी है। ऑफर क्या दी है कि देखिए सर, कुछ कंपनियां क्या है, छोटी कंपनी है और छोटी कंपनी है तो उनका बिजनेस बहुत ज़्यादा स्प्रेड नहीं है, तो उनको बेनिफिट देने के लिए कंपनियों के लिए <clears throat> ऑप्शनल स्कीम एक सौ पंद्रह बी ए, एक सौ पंद्रह बी ए ए और एक सौ पंद्रह B B B A C, sorry एक सौ पंद्रह बी ए सी, ठीक है, ऐसे सेक्शंस इंट्रोड्यूस किए गए। अब सर इन सेक्शंस में क्या था? इन सेक्शन में ये था कि आपको बोला कि हम आपसे टैक्स कम ले लेंगे, पर उसके लिए आपको क्या करना पड़ेंगे, अपने कुछ एग्जम्पशन डिडक्शंस को छोड़ना पड़ेगा। अगर आप वो छोड़ने को तैयार है तो कम दे दीजिए, हमें कोई दिक्कत नहीं है, समझ गया। <clears throat> तो ऐसे कुछ ऑप्शन आपको दिए गए। हाँ, बी ए बी, सॉरी, ठीक है, तो बी ए, बी ए ए और बी ए बी, ठीक है, ये तीन सेक्शन आपके इंट्रोड्यूस किए गए। अब सर इनमें रेट क्या है, ठीक है, और इनमें कैलकुलेशन कैसे है, किन चीजों को छोड़ना है वो आपको समझना है। अब सर क्या इनका प्रैक्टिकल क्वेश्चन आ सकता है? मेन मुद्दा तो है ना इसका सर, मार्क्स तो नंबर के इनके मिलेंगे ना, एग्जाम में आएगा नहीं आएगा। <clears throat> तो जो मुझे लगता है कि इनका प्रैक्टिकल क्वेश्चन कभी नहीं आता, ठीक है, इन सेक्शंस का प्रैक्टिकल क्वेश्चंस कभी नहीं आता है, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है, अभी तक आया भी नहीं है और नहीं आता और नहीं आएगा, ऐसा मुझे लगता है। रीजन क्या है वो समझिए। अगर हम इनका प्रैक्टिकल क्वेश्चन देते हैं तो आपने जो पांचों हेड पढ़े हैं उन हेड की कैलकुलेशन बदल जाती है, ठीक है, वहां पे आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन छोड़ना पड़ेगा, बहुत सी डिडक्शन छोड़नी पड़ेगी। तो आपने जो बीएनपी पढ़ा है, जो डिडक्शंस पढ़ी है, उन सब में कहीं ना कहीं क्या हो जाते हैं, चेंजेस हो जाते हैं। तो एक बिल्कुल ही माइंड बदलने वाली बात हो जाती है, जो कि एग्जामिनर चाहता नहीं है कि हम आपका बिल्कुल माइंड डाइवर्ट कर दें, <clears throat> क्योंकि फिर उसका इफेक्ट बहुत चीज़ों पे पड़ता है। एक तरफ तो कंपनी के असेसमेंट में तो आपने वो चीज़ें छोड़ दी, अगला ही क्वेश्चन था इंडिविजुअल का असेसमेंट, तो आपका दिमाग ही नहीं चलेगा कि अब लूँ या ना लूँ। तो इसलिए इसका प्रैक्टिकल जनरली नहीं पूछते हैं। <clears throat> तो या तो स्पेसिफिकली बोल देगा कि साहब इतनी इनकम है और 115 B S, B A B में है, बताओ टैक्स कितना, तो या तो ऐसे छोटा क्वेश्चन बनेगा, और या फिर क्या करेंगे कि एमसीक्यू में कोई चीज़ इनमें से पूछ लेंगे, समझ गए। तो उसी हिसाब से आपको इनको प्रिपेयर करना है। तो आइए देखते हैं इन सेक्शंस में क्या है, ठीक है। इसके लिए आपको यहाँ पे आना है, आइए, ओके, दिख रहा है आपको स्क्रीन पे? यस, ऑल्टरनेट टैक्स रेजिम, मतलब कि आप इन टैक्स रेजिम के हिसाब से भी टैक्स दे सकते हैं, ऑल्टरनेट है। क्या है सुनिए, सबसे पहले लिखा है सर सेक्शन 115 बी ए, एक सेक्शन की बात करते हैं। ये सेक्शन सिर्फ डोमेस्टिक कंपनी के लिए है सर, तो मतलब फॉरेन कंपनी के लिए ऑप्शन नहीं है, उनको तो वही 40% देना पड़ेगा अपना, ठीक है। ये सिर्फ उन्हीं कंपनियों के लिए है जिनका रजिस्ट्रेशन जो है वो फर्स्ट मार्च 2016 को या उसके बाद हुआ है, तो मतलब पुरानी कंपनियों के लिए स्कीम अवेलेबल नहीं है, ठीक है।
कंपनी, अब देखो ये इतनी चीजें आप याद भी नहीं कर पाओगे, तो मैं जो अंडरलाइन कर रहा हूँ ना सिर्फ वो लिख लीजिए। हमें तो क्या एक्ट में लिखा है तो लिखनी पड़ती है बहुत सारी चीजें, पर अब जो मैं अंडरलाइन करके आपको दे रहा हूँ वो वो चीजें आप लिख लेंगे तो काम हो जाएगा। <clears throat> तो पहला, रजिस्टर्ड आफ्टर ऑन और आफ्टर फर्स्ट मार्च 2016। दूसरी कंडीशन की कंपनी मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व होनी चाहिए, एंगेज्ड होनी चाहिए। तीसरा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो ये कि अगर आप इस ऑप्शन में जाते हैं तो आपको टेन डबल ए सेज की छूट नहीं मिलेगी, <clears throat> thirty two one two A additional depreciation नहीं मिलेगा, thirty two A C A D मतलब इन्वेस्टमेंट अलाउंस की छूट नहीं मिलेगी, थर्टी थ्री ए बी मतलब टी कॉफी रबड़ बोर्ड वाला, site registration fund, scientific research में जो डोनेट किया है उन सब की छूट आपको नहीं मिलेगी। Transfer to reserve thirty five A C नहीं मिलेगा, स्पेसिफाइड बिजनेस की जो आप छूट लेते हैं थर्टी फाइव ए डी में वो नहीं मिलेगी। स्किल डेवलपमेंट और agriculture extension project, rural development, उन जैसे चीज़ों पे आपने खर्च किया है तो उनकी भी छूट आपको नहीं मिलेगी। साथ ही साथ जितनी भी इनकम बेस्ड डिडक्शंस है, इनकम बेस्ड डिडक्शन मतलब A T I A, I B, I C वगैरह वगैरह, वो कुछ भी नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। इनकम बेस्ड डिडक्शन में सिर्फ A T J J A A ले सकते हैं, उसके अलावा कोई भी डिडक्शन नहीं ले सकते। तो सोचिए अगर आपको कहा जाए कि इस सेक्शन को ध्यान रखते हुए इनकम निकालिए तो बीएनपी में से आधे प्रोविजन गायब हो जाएंगे आपके, ठीक है, डिडक्शन में से आधी डिडक्शन गायब हो जाएगी, तो कैलकुलेशन बहुत ही डिजास्टरली चेंज हो जाएगी। तो इसलिए इनका प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। <clears throat> आगे आइए सर, अब ये आगे क्या कह रहा है इसको इन शॉर्ट समझिए कि सर अगर आप इस साल इस स्कीम में जा रहे हैं, अगर आप इस साल इस स्कीम में जा रहे हैं तो इस साल तो आपको ये डिडक्शन मिलेगी नहीं, वो तो है ही है, पर पास्ट ईयर में इनकी वजह से अगर कोई लॉस हो रखा है आपके पास, मतलब आपके पास कोई ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस अगर है पहले का, तो वो भी आपका लैप्स हो जाएगा, उसको भी आप आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाएंगे, सेट ऑफ नहीं कर पाएंगे। आई बात समझ में? जैसे सर पिछले साल का मुझे पास लॉस पड़ा है, सर लॉस क्यों पड़ा है? क्योंकि सर मैंने पिछले साल थर्टी फाइव ए डी क्लेम किया था, तो ये कह रहे हैं अच्छा उसकी वजह से लॉस है, भूल जाओ, खत्म लॉस, समझ गए? तो उन चीजों को इन्होंने जड़ से ही खत्म कर दिया, ना वो इस साल अलाउेबल है, ना इससे पहले का कोई लॉस जो कि उनकी वजह से हो रखा है उसको आप आगे ला सकते हैं। तो वो लॉस आपके सारे जनरली क्या हो जाएंगे, लैप्स हो जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं सुनिए, मैक्सिमम डेप्रिसिएशन आप 40% ही चार्ज कर सकते हैं कि अगर भाई किसी एसेट पे ऐसा है कि डेप्रिसिएशन ज़्यादा मिलता हो फिर भी इस स्कीम पे आने पे आप 40% ही लगा पाएंगे। अभी तो जनरली वैसे भी 40% ही है मैक्सिमम, ठीक है। बीच में कोविड के दौरान क्या किया गया था, मोटर कार पे 45 किया गया था, उससे पहले तो 60, 80, 100 तक होता था, पर वो तो वैसे ही परमानेंटली हटा दिया गया था, अभी 40% है, ओके ठीक है।
तो सर हमने आपकी अगर सारी बात मान ली तो हमें क्या मिलेगा? भैया आपको ये मिलेगा कि आपको 25% की रेट से टैक्स देना है, ठीक है। सरचार्ज तो लगेगा लगेगा जो भी एज यूजुअल लगता है, और सेस जो लगता है वो भी लगेगा लगेगा। तो ये आपकी नई रेट रहेगी अगर आप इस स्कीम में आते हैं तो। बोलो समझ में आ गई बात? तो इस तरीके से टैक्स कैलकुलेट करना है अगर आप इस स्कीम में रहते हैं तो। ओके <clears throat> ओके सर वो एलटीसीजी वाला क्या है, वो लगेगा नहीं लगेगा? अरे बताया तो था, उस पर फर्क पड़ना ही नहीं है, वो तो इनकम स्पेसिफिक है, वो तो लगेगा ही लगेगा। तो इसलिए लिखा है special rate will be same, ठीक है। लॉस सेट ऑफ होंगे नहीं पुराने। स्कीम क्या है? ऑप्शनल, ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि सब स्कीम ऑप्शनल है, आपकी इच्छा है लेना तो लो, वरना मत लो, कोई जबरदस्ती नहीं है आपके ऊपर, ठीक है। एक बार ये पॉइंट ध्यान से सुनिएगा और इंपॉर्टेंट लगा लेना, एक बार अगर आपने ये स्कीम ले ली तो आप उसको विड्रॉ नहीं कर सकते। विड्रॉ नहीं करने का मतलब इस साल आप चले गए 115 बीए के अंदर, अगले साल आप कहते हैं कि नहीं नहीं साहब मुझे तो नॉर्मली टैक्स देना है, वो अलाउेबल नहीं है। तो डिसीजन सोच समझ के लेना है। एक बार स्कीम में चलेगी तो वापस आने का मौका नहीं मिलेगा आपको। ओके ओके, बोलो क्लियर है? अभी लास्ट पॉइंट क्या लिखा है सर? यहाँ तो लिखा है कि विड्रॉ कर सकते हैं हम, तो सुनिए ये क्या लिखा है समझ लीजिए इसको, वरना आप बाद में पढ़ेंगे तो आपको डाउट लगेगा इस पे। ये कह रहे हैं कि सर ये स्कीम कब आई थी? <clears throat> ये स्कीम आई थी सर 2016 में। कब आई थी स्कीम? 2016 में आई थी, ठीक है। अब उसके बाद गवर्नमेंट ने एक नई स्कीम लॉन्च करी, ठीक है। तो जब गवर्नमेंट ने नई स्कीम लॉन्च करी तो हमने गवर्नमेंट से कहा कि सर आपने तो हमें पहले बताया नहीं कैसी भी स्कीम आने वाली है, वरना हम तो इसमें आ जाते, ठीक है। तो ये तो आपने हमारे साथ धोखा कर दिया भाई, आपने हमें तो 115 बीए में फंसा दिया, अब आप नया लेके आ गए 115 बीए, तो हम अगर 115 बीएए में आना चाहते हैं तो ये तो गलत हो गया ना, तो यहाँ ये तो हमारी जानकारी में नहीं था, ठीक है। अगर हमारी जानकारी में होता और उसके बावजूद हम बीए में जाते तब तो आप कह देते थे कि भैया हमने तो मौका दिया था, तुमने चुना नहीं। समझ में आ रहा है लॉजिक? भाई आज मैं आपको कहूँ आज की डेट में कि भाई 115 बीए है, बीएए है, बीएबी है, ठीक है, चुन लो तीनों में से कौन से में जाना या नॉर्मल में जाना। अब तुमने चुन लिया, अब तुम अगले साल कहते हो कि मैं तो वापस आना चाहता हूँ, तो हम मना कर देंगे भैया तुमने चुना था ना, अब तुम्हारी चॉइस है, वापस नहीं आ सकते। पर जिस दिन इसने 115 बीए चुना उस दिन बीएए तो था ही नहीं एग्जिस्टेंस में, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने बोला कि ठीक है आप एक काम कर सकते हैं, आप 115 बीए से बीएए में आ सकते हैं, नॉर्मल में नहीं जा सकते पर इसमें आ सकते हैं क्योंकि ये स्कीम बाद में लॉन्च हुई है। ये पॉइंट डाल दिया। आगे बात समझ में? तो फॉरवर्ड जा सकते हैं, बैकवर्ड नहीं आ सकते, समझ गए? तो नॉर्मल से आप 115 बीए में आए, 115 बीए से नॉर्मल में नहीं जा सकते पर बीएए में आ सकते हैं। ओके, अगर ये समझ में आ गया तो आगे वाले दोनों सेक्शन फटाफट समझ में आ जाएंगे, ठीक है। सुनिए आगे फिर सेक्शन नया लॉन्च कर दिया, बोला बी ए ए, और इसमें बोला कि सर डोमेस्टिक कंपनी होनी चाहिए, सेम वैसी ही डिडक्शन जो कि वहां नहीं मिल रही थी वो भी यहाँ पे भी नहीं मिलेगी, तो ये तो अब याद करने की जरूरत नहीं है ना, ठीक है। इनकम बेस्ड डिडक्शन में यहाँ पे दो डिडक्शन एक्स्ट्रा एड ऑन कर दी कि एटीएम ले सकते हो, एटीएलए ले सकते हो, ठीक है। लॉस सेट ऑफ होंगे? नहीं सर, लॉस भी सेट ऑफ नहीं होंगे, सेम पॉइंट है, ठीक है, ओके। इसमें रेट में देखो तो मतलब अगर आपको 115 बीए याद हो गया तो बीएए में कुछ याद नहीं करना, सिर्फ सेक्शन याद कर लो और रेट याद कर लो, इनफ है, समझ रहे हैं। स्मार्ट वर्क भी तो जरूरी है, आप इसमें डिडक्शन विडक्शन मत पढ़ो, सेम ऐसा बोलो, same as BA, same as BA, तो वहां जो नहीं मिलता था यहाँ भी नहीं मिलेगा, ऐसा बोलो आप। और सिर्फ क्या याद करो, सेक्शन का नाम, एप्लीकेबिलिटी और टैक्स रेट, दैट्स इट। तो यहाँ पे बोला कि सर अगर आप इस स्कीम में आते हैं तो 22% टैक्स चार्ज होगा आपके ऊपर, ठीक है। और सरचार्ज भी वो 7-12 वाला कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा, सीधा फिक्स है 10%, खत्म, समझ गए। सरचार्ज भी 10% लगेगा, ठीक है। हालांकि लगेगा वही लिमिट 1 करोड़ से ऊपर ही, ऐसे नहीं लगेगा, ठीक है। सेस जो लगना 4% वो लगेगा लगेगा, समझ गए। तो सरचार्ज को फ्लक्चुएटिंग ना करके फिक्स कर दिया है, ओके। स्पेशल रेट स्पेशली रहेगी, उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, मतलब कैपिटल गेन पे उतना ही लगना है, ओके। और ये स्कीम भी बिल्कुल क्या है, ऑप्शनल है। एक बार आप इस स्कीम में आ गए तो आप इसको भी विड्रॉ नहीं कर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ओके, ठीक है। अब इसमें एक मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं हाईलाइट करूं, आप भी अपने नोट्स में हाईलाइट कर लेना, मैट प्रोविजन नॉट अप्लाई, कि अगर आप इस स्कीम में चले गए तो आपके ऊपर मैट के प्रोविजन नहीं लगेंगे, मतलब आपको मैट कैलकुलेट ही नहीं करना है। तो मानिए कि अगर आपको एक क्वेश्चन दे देता है और बोलता है कि एसएससी 115 बी ए ए में जाना चाहता है, तो आपको मैट की कैलकुलेशन ही नहीं करनी है, क्योंकि उसके ऊपर मैट एप्लीकेबल ही नहीं है। <clears throat> बोलो, आई बात समझ में? डन, चलो आगे। तो इसमें ध्यान रखने वाली बात क्या थी, सिर्फ इतनी सी कि सर अगर आप 115 बी ए ए लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 22% टैक्स लगेगा, 10% सरचार्ज लगेगा, सेस जो लगना है वो लगेगा, ठीक है, बस खत्म, और तो कुछ था ही नहीं। लास्ट आ जाइए बी ए बी में। बी ए बी क्या कह रहा है, बी ए बी अगेन बोल रहा है डोमेस्टिक कंपनी के लिए है, ठीक है। अब ये डेट याद रखिएगा, ऑन और आफ्टर फर्स्ट, अ, अक्टूबर 2019 के लिए है, ठीक है, फर्स्ट अक्टूबर 2019 के लिए है।
ओके, आपने कंपनी तो बना ली, पर कई बार ऐसा होता है कंपनी बना के छोड़ दी, काम नहीं कर रहे उसमें, तो उसके लिए भी कंडीशन लगाई है कि आपकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो 31 मार्च 23 से पहले स्टार्ट हो जानी चाहिए। आपने सिर्फ कंपनी बना के छोड़ दी, मान लीजिए 1999 के बाद कंपनी बना के छोड़ दी और उसमें काम नहीं कर रहे और 23 गुजर गया, तो फिर आप ये स्कीम नहीं ले पाएंगे, ठीक है। या फिर आपने कंपनी ही 23 के बाद बनाई तो भी ये स्कीम नहीं ले पाएंगे, समझ गए ना, क्योंकि दो डेट हो गई, तो ये एक तरीके से पीरियड हो गया, 1 अक्टूबर 2019 से लेकर 31 मार्च 2023 के बीच में कंपनी बननी भी है और प्रोडक्शन भी स्टार्ट होना है, ऐसा समझ लीजिए आप। आइए सर, ये जो कंपनी है ये पुरानी को तोड़ मरोड़ के ना बनाया हो, बिल्कुल नई कंपनी होनी चाहिए। जैसे आप क्या करते हैं, अपनी पुरानी कंपनी का नाम बदल देते हैं और बोलेंगे सब ये नई स्कीम में आ गए, तो वो नहीं आना है आपको, ठीक है। आपके पास सेकेंड हैंड मशीनरी नहीं होनी चाहिए। जब आप नई कंपनी एस्टेब्लिश करेंगे तो सारी नई कंपनी, नई एसेट खरीद के लाएंगे, पुरानी मशीनें नहीं खरीद के लाएंगे, ठीक है। जैसे 35 एडी में भी पढ़ा हुआ है हमने ये पॉइंट, वहाँ पे भी ये कहता है कि स्प्लिट ऑफ नहीं होना चाहिए, second hand plant and machinery का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, इंडिया के बाहर जो मशीन काम आई उसको 20% तक आप यूज कर सकते हैं। तो ये सेम वैसी की वैसी कंडीशन लगाई गई है, ठीक है। तो इस स्कीम में आने की कंडीशन 35 एडी के जैसी ही है, ठीक है। कंपनी मैन्युफैक्चरिंग में लगी हुई होनी चाहिए और जो डिडक्शन वहां मना कर रहे थे वही डिडक्शन यहाँ भी मना कर रहे हैं, आपको भी ये डिडक्शंस नहीं मिलेगी, ठीक है। <clears throat> ओके, लॉस जो पड़ा है वो आपका भी लैप्स हो जाएगा पिछले साल का, अगर पिछले साल इस स्कीम में आप नहीं थे और अब लिया है तो। और इसमें जो सबसे बड़ा बेनिफिट है वो ये कि टैक्स रेट सिर्फ 15% है, ओनली 15% tax rate, surcharge fix 10% और सेस फिक्स 4%, वो लगेगा ही लगेगा। बोलिए क्लियर है point? Okay, special rate sir specially रहेगी, उसमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं है। ओके, एक स्पेशल पॉइंट है, अगर आप कोई डेप्रिशिएबल असेट को बेचते हैं और उसको बेचने पे अगर आपको कोई एसटीसीजी होता है तो उस पर 22% के रेट से टैक्स लगेगा। ओके, कि वैसे तो क्या होता है नॉर्मल स्लैब रेट में नॉर्मल रेट में आ जाता है, स्लैब रेट नहीं नॉर्मल रेट में आ जाता है, पर जब आपके नॉर्मल रेट हमने घटा दी है तो हम बोल रहे हैं कि भैया फिर एसटीसीजी का ध्यान रखना, उस पर 22% लेंगे, ठीक है, उस पर कम नहीं कर रहे हैं। ओके, ये स्कीम भी ऑप्शनल है और इस स्कीम में भी आने के बाद आप विड्रॉ नहीं कर सकते। और इम्पोर्टेंट पॉइंट वही है कि इसमें भी मैट अप्लाई नहीं होता है। <clears throat> तो मैट की एप्लीकेबिलिटी कहाँ हुई, या तो एकदम नॉर्मल प्रोविजन के अंदर या 115 बीए के अंदर, बस इन प्रोविजन में मैट की एप्लीकेबिलिटी है ही नहीं। और होगी भी कैसे, जब हम मैट में कह रहे हैं कि मिनिमम 15% टैक्स चाहिए, आप यहाँ भी 15% ही मांग रहे हो, तो फिर तो मिनिमम वाले के बराबर ही ले आए ना आप, तो इसलिए मना कर दिया है कि यहाँ पे मैट की रिक्वायरमेंट नहीं है। बोलिए जी, समझ में आ गई बात?
तो ये थे हमारे तीन ऑप्शन, एक सौ पंद्रह B A, B A A और बी ए बी। <clears throat> समझ गए? तो फाइनली आप किसी भी कंपनी को उठा के देख लीजिए, या तो वो यहाँ फॉल करेगी या इन तीनों में फॉल करेगी। तो जो भी अप्लीकेबल हो उसके हिसाब से इनकम और उसका टैक्स कैलकुलेट कर दीजिए। बताइए जी, समझ में आ गया? ठीक है, एक लास्ट पॉइंट और लिखवा देता हूं और वो पॉइंट यहाँ है। यहाँ पे एक साधारण जो हमारी रेट है थर्टी परसेंट, इसमें भी एक ट्वेंटी फाइव परसेंट का क्राइटेरिया है। अगर आपका जो टर्नओवर है वो चार सौ करोड़ से ज़्यादा नहीं है लास्ट टू लास्ट ईयर, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी वन में अगर आपका टर्नओवर इस साल की टैक्स रेट निकालने के लिए कौन सा ईयर देखेंगे, ट्वेंटी ट्वेंटी वन देखेंगे। अगर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में आपका टर्नओवर चार सौ करोड़ से ज़्यादा नहीं रहा है तो आप नॉर्मल तीस परसेंट की जगह भी पच्चीस परसेंट लगाएंगे। समझ गए? ठीक है, इसके लिए कोई कंडीशन नहीं है, नथिंग, सिर्फ एक कंडीशन है कि आपका जो टर्नओवर है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में चार चार सौ करोड़ से ऊपर नहीं होना चाहिए। समझ गए? ओके, बताइए जी, यहां तक कोई डाउट किसी को? चलिए, तो आज के लिए इतना ही, बाकी करेंगे नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में हम ये टैक्स कैलकुलेट करेंगे, इसका प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे, राइट? ओके, और उसके बाद मैट के कैलकुलेशन। चलिए आज के लिए इतना ही, thank you.